स्वागत है दोस्तों आप सभी का Kirtiman Future Classes में। दोस्तों इस वीडियो में LCM और HCF भाग विधि से निकालना सीखेंगे, तो बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। जैसे दोस्तों क्वेश्चन है 36 और 60 का हमें LCM निकालना है भाग विधि से। तो दोस्तों भाग विधि से LCM निकालने के लिए सबसे पहले इस प्रकार आप लाइन खींचेंगे। दोस्तों आपको करना क्या होगा, यहाँ पर एक ऐसी संख्या लिखनी होगी जिस संख्या के द्वारा 36 और 60 में पूरा पूरा भाग चला जाए। देखिए दोस्तों 36 में इकाई का अंक 6 है, 60 में इकाई का अंक 0 है। जब भी दोस्तों किसी भी संख्या का इकाई अंक 0, 2, 4, 6, 8 हो तो सबसे पहले उस संख्या में 2 से भाग करते हैं, ठीक है। तो 2 से भाग करेंगे 36 में तो 18 बार भाग जाएगा, कामा लगाएंगे 60 में 2 से भाग करेंगे तो 30 बार भाग जाएगा। देखिए दोस्तों 18 में इकाई का अंक 8 है, 30 में इकाई का अंक 0 है, तो दोस्तों 2 से भाग करेंगे, 2 से भाग करेंगे 18 में तो 9 बार भाग जाएगा, 30 में 2 से भाग करेंगे तो 15 बार भाग जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ 9 है और यहाँ 15 है, 2 से भाग नहीं जाएगा दोनों संख्याओं में। अगर 2 से भाग ना जाए तो 3 से भाग करेंगे, 3 से भाग करेंगे 9 में तो 3 बार भाग जाएगा, 15 में 3 से भाग करेंगे तो 5 बार भाग जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ 3 है और यहाँ 5 है, तो 3 में केवल 3 से भाग जाएगा तो 3 से भाग करेंगे एक बार भाग जाएगा, 5 में 3 से भाग नहीं जाएगा तो 5 को वैसे का वैसा लिख देंगे। देखिए दोस्तों यहाँ 5 है तो 5 में केवल 5 से भाग जाएगा तो 5 से भाग करेंगे, एक आ गया तो एक को वैसे का वैसा लिख देंगे, 5 में 5 से भाग करेंगे तो एक बार भाग जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से 36 और 60 का LCM क्या आएगा, तो 36 और 60 का LCM यानी लघुत्तम समापवर्त क्या आएगा। तो दोस्तों इस तरफ जो आएगा इसका आपस में गुणा कर लेंगे, यही 36 और 60 का LCM होगा। तो दोस्तों इस तरफ संख्या क्या आया है, तो 2 गुणे 2 गुणे 3 गुणे 3 गुणे 5, इसका आपस में गुणा कर लेंगे तो 2 दूना 4, 4 तिहाई 12, 12 तिहाई 36, 36 पंचे दोस्तों कितना हो जाएगा, तो 36 पंचे हो जाएगा 180 हो जाएगा। यानी दोस्तों 36 और 60 का LCM क्या आएगा, 180 आएगा। बिल्कुल आसानी से आप समझ गए होंगे। चलिए दोस्तों अब हम mahatam samapvartak यानी HCF निकालना सीखते हैं। तो दोस्तों भाग विधि से mahatam samapvartak निकालने के लिए 36 और 60 संख्या दी गई है। आप बताइए 36 और 60 में सबसे बड़ी संख्या क्या है, तो आप कहेंगे सबसे बड़ी संख्या 60 है, तो 60 में छोटी संख्या 36 से भाग करेंगे।
तो छत्तीस से भाग करेंगे साठ में तो एक बार भाग जाएगा, दो बार भाग करेंगे तो बहत्तर हो जाएगा, साठ से ज़्यादा। इसलिए छत्तीस इकन्नम क्या हो जाएगा दोस्तों, छत्तीस हो जाएगा। साठ में से छत्तीस को घटाएंगे तो दोस्तों यहाँ जीरो में से छः घटेगा नहीं, एक उधार लेंगे, दस, दस में से छः घटाएंगे चार हो जाएगा, यहाँ पाँच बचा है, पाँच में से तीन घटाएंगे दो हो जाएगा। दोस्तों अगर आप भाग विधि से mahatam samapvartak निकाल रहे हैं तो आपको करना क्या होगा, शेषफल को जीरो बनाना होगा। यहाँ पर दोस्तों शेषफल क्या आया है, चौबीस आया है, शेषफल जीरो नहीं आया है। शेषफल को जीरो बनाना है तो दोस्तों इसके लिए आप क्या करेंगे, इस शेषफल यानी छत्तीस से भाग कर देंगे जिससे आपने पहली बार भाग दिया था। तो पहली बार आपने छत्तीस से भाग दिया था तो इस छत्तीस को यहाँ पर लिखेंगे और इस शेषफल यानी चौबीस से भाग कर देंगे छत्तीस में। तो चौबीस से भाग करेंगे, चौबीस इक्यानवे क्या हो जाएगा दोस्तों, चौबीस हो जाएगा। छत्तीस में से चौबीस को घटाएंगे तो बारह आएगा। देखिए दोस्तों शेषफल अब भी जीरो नहीं हुआ है, शेषफल क्या आया है तो बारह आया है। भाग विधि से mahatam samapvartak अगर आप निकाल रहे हैं तो शेषफल को जीरो बनाना होगा। यहाँ पर शेषफल बारह आया है, जीरो नहीं आया है। तो दोस्तों आपको करना क्या होगा, इस शेषफल यानी बारह से भाग कर देंगे जिससे आपने दूसरी बार भाग दिया था। तो दूसरी बार आपने चौबीस से भाग दिया था तो इस चौबीस को उठा करके यहाँ लिख देंगे और इस शेषफल यानी बारह से भाग करेंगे तो बारह दूनी क्या हो जाएगा दोस्तों, चौबीस हो जाएगा। चौबीस में से चौबीस को घटाएंगे तो शेषफल क्या आ जाएगा, जीरो हो जाएगा। भाग विधि से अगर आप mahatam samapvartak निकाल रहे हैं तो शेषफल को जीरो बनाना होगा। तो दोस्तों यहाँ देखिए शेषफल जीरो आ गया। तो किसके भाग देने से शेषफल जीरो आया है, तो दोस्तों लास्ट बार आपने बारह से भाग दिया है, यानी बारह के भाग देने से शेषफल जीरो हो गया है। जिसके भाग देने से शेषफल जीरो हो जाएगा वही mahatam samapvartak होगा। तो दोस्तों यहाँ से छत्तीस और साठ का HCF क्या आएगा, तो छत्तीस और साठ का HCF बारह आ जाएगा। जिसके भाग देने से शेषफल जीरो हो जाएगा वही mahatam samapvartak होगा, यानी बारह mahatam samapvartak हो जाएगा। बिल्कुल आसानी से दोस्तों आप इस पूरे कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। चलिए दोस्तों एक एग्जाम्पल हम आपको देते हैं, इसे सॉल्व करके इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो दोस्तों पैंतालीस और एक सौ बीस का HCF और LCM आप निकालिएगा और इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। दोस्तों कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस करिएगा और ऑल पर सेट कीजिएगा, जिससे आगे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए दोस्तों, फिर मिलेंगे किसी अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।